स्वागत है आप सभी का EDUCATION OF AYURVEDA में। जो भैषज्य कल्पना की जो MCQ सीरीज लेकर के हम चले थे उसके पार्ट टू में है। मतलब कि जो भैषज्य कल्पना है उसका MCQ भाग दो में आप सभी को प्रश्नों का जो समाकलन है उसको इस हिसाब से समझाया जाएगा जो कि परीक्षा उपयोगी होगा। जैसे कि हम अलग विषयों में करते आए हैं, द्रव्यगुण में भी हमने समझाया, रसशास्त्र में भी जो विषय वस्तु है उसको इस हिसाब से सम्मिलित किया गया। आपके जो MCQ की सीरीज़ बनी थी उसमें सभी विषयों बिंदुओं को ध्यान में रखा गया। उसी तरह से भैषज्य कल्पना में एक जो है पार्ट वन आपको दिया गया है MCQ का, और दूसरा जो भाग है वो इसमें हम आपको प्रश्नों को अलग-अलग तरीके से समझाएंगे। इसमें जो भी सेक्शन प्रश्न के बने हैं ज़्यादातर विरुद्धाहार पे आधारित हैं, हमारी आहार श्रृंखला पे आधारित हैं, जो कि भैषज्य कल्पना के मुख्य टॉपिक को दर्शाते हैं। ठीक है, इससे भी, इस सेक्शन से भी प्रश्न ज़्यादा बनते हैं। तो एक एक करके प्रश्नों को लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न अगर हम देखें, पहले प्रश्न को अगर देखा जाए तो पहला प्रश्न जो है वह कह रहा है आपका, शरीर के धातुओं के विपरीत गुण वाले द्रव्यों का सेवन क्या कहलाता है। अभी देखिए विरुद्धाहार से ही है, तो शरीर के विपरीत धातुओं के, मतलब कि धातुओं के विपरीत अगर कोई आहार द्रव्य अगर हम ले रहे हैं तो उसे क्या कहा जाता है, तो उसे हम कहते हैं विरुद्धा आहार। ठीक है, विरुद्धाहार मतलब कि ऐसे आहार जो शरीर के धातुओं के विपरीत हैं। प्रश्न जो है परिभाषा भी दर्शा रहा है आपका। अगर परिभाषा के तौर पे विरुद्धाहार को अगर हम बोलें तो हम कह सकते हैं कि जो हमारी धातुओं के विपरीत आहार है वह क्या है, विरुद्धाहार है। ठीक है, अगला प्रश्न अगर देखा जाए, दूसरा प्रश्न आपको बताते चलें कि जो भी टॉपिक हैं विरुद्धाहार से संबंधित वो परीक्षा उपयोगी हैं, आपको इसी तरीके से लिख करके याद करना है। और बार-बार क्या कहा जाता है कि जब तक डिटेल में क्लास आप नहीं करेंगे तो MCQ से कोई लाभ नहीं है। MCQ जो है याद करने के लिए आप लिख सकते हो, लेकिन डिटेल में जब आप पढ़ेंगे तो उससे जितने भी MCQ बनेंगे आप उसको कर सकते हैं। दूसरे प्रश्न में क्या कह रहा है, मछली और दूध दोनों मधुर होने से किस दोष की वृद्धि करते हैं। मछली भी मधुर है और दुग्ध ये भी मधुर है, तो दोनों मधुर हैं तो ये किस दोष की वृद्धि करते हैं, तो यह जो है कफ की वृद्धि करते हैं, मतलब कि कफ को बढ़ाते हैं। और कफ बढ़ाने के कारण ही कहा जाता है कि मछली और दुग्ध का सेवन एक साथ नहीं करना चाहिए, तो ये भी विरुद्धाहार के अंतर्गत सम्मिलित किए जाते हैं। ठीक है, तो इस हिसाब से आप इसका आंसर नोट करेंगे। अगला प्रश्न लेते हैं, तीसरा प्रश्न। अभी तक जिन भी विद्यार्थियों ने जो कि फार्मासिस्ट की तैयारी कर रहे हैं या AYURVED NURSE की तैयारी कर रहे हैं, उन्होंने AyurBhaskar App पर क्लासेस अगर परचेज नहीं की हैं तो अभी भी आपके पास सुनहरा मौका है, आप क्लासेस परचेज कर सकते हो। AyurBhaskar App play store से इंस्टॉल कीजिए और उसमें लॉगिन करके आपको हमारी क्लासेस जो है जल्द से जल्द परचेज कर लेनी है। हमने कई बार आप सभी को बताया कि हमारे यहाँ सीटें लिमिटेड हैं और 1000 सीटों पे फार्मासिस्टों की, अ, जो है पंजीकरण करना था, नामांकन करना था, लेकिन 1000 की संख्या जो है पार हो चुकी है। तब भी हमने जो है आपकी सुविधा के लिए अभी एडमिशन जो है क्लोज नहीं किया है, फीस बढ़ी नहीं है, क्योंकि फ़ीस बढ़ने वाली थी, 1000 सीट फुल होने के बाद से फ़ीस बढ़ने वाली थी, लेकिन बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिनकी रिक्वेस्ट आई है कि सर फीस ना बढ़ाई जाए, हम क्लासेस ज्वाइन कर लेंगे। तो ऐसा ना हो कि आप जो है मौका गंवा दें और फीस बढ़ जाए, तो उसके पहले क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए, ये बहुत ही बेहतरीन मौका है। तीसरा प्रश्न देखते हैं, कह रहे हैं कि सत्तू में यदि जल मिलाकर सेवन करें तो यह है, तो सत्तू में अगर जल मिला करके अगर सेवन किया जाता है तो वह क्या है, संयोग विरुद्ध होता है। तो ज़्यादातर इसको हम संयोग विरुद्ध के अंतर्गत ही रखेंगे। क्या है, संयोग विरुद्ध है। सत्तू के साथ जल मिला करके सेवन करना संयोग विरुद्ध, मतलब इनका संयोग जो है इस तरीके से नहीं होना चाहिए। सत्तू में जल मिला करके सेवन जो है संयोग विरुद्ध को दर्शाता है। चौथा प्रश्न देखा जाए, चौथे प्रश्न में कह रहा है कि चीनी से बनाया हुआ, चीनी की जगह पे हम शर्करा सम्मिलित कर सकते हैं, शर्करा भी कहा जाता है, लेकिन जब शर्करा कहा जाए तो आप चीनी में समझिएगा, गुड़ समझ सकते हैं। तो चीनी से बनाया हुआ मदिरा और मधु का एक साथ सेवन विरुद्धा आहार के किस भेद के अंतर्गत आता है? तो ध्यान देना है कि चीनी से बनाया हुआ मदिरा मतलब कि जो शराब बनाई जा रही है संधान प्रक्रिया से, उसकी बात की जा रही है, और मधु का एक साथ सेवन, मधु और मदिरा दोनों का एक साथ अगर सेवन करते हैं तो वो किस विरुद्धाहार के किस संयोग के अंतर्गत आता है? तो वो संयोग विरुद्ध के अंतर्गत आ रहा है। ठीक है, किसके अंतर्गत आ रहा है? संयोग विरुद्ध, मतलब कि चीनी से बना हुआ मदिरा और मधु का एक साथ सेवन नहीं करना चाहिए। क्या है? संयोग विरुद्ध है, इनका संयोग नहीं होना चाहिए। अगर संयोग होता है तो यह नुकसान पहुंचाते हैं। पांचवा प्रश्न देखिए, कह रहा है कि कांस पात्र में 10 रात्रि तक रखा गया घृत कैसा हो जाता है? देखिए, कांसे का अगर बर्तन है और उसमें 10 रात तक अगर घी को रख दिया जाए तो वह कैसा हो जाता है? वह हो जाता है विषाक्त। कैसा हो जाता है? विषाक्त, मतलब कि जहरीला हो जाता है। और वहीं अगर मृत्तिका पात्र में अगर रखा जाए, मिट्टी के पात्र में अगर घी को रख दिया जाए तो वह घी जो है अमृत के समान होता है, शुद्ध होता है। ठीक है, लेकिन कांसे के पात्र में 10 दिन भी रख देंगे तो क्या हो जाता है? विषाक्त हो जाता है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में सम्मिलित हो सकता है। ठीक है, उसी तरह से अगर छठवां प्रश्न देखा जाए तो क्या कह रहा है? शीतकाल में शीत रुक्ष आदि द्रव्यों का सेवन डैश विरुद्ध होता है। देखिए, शीतकाल है और शीत आहार अगर आप ले रहे हैं या रूखे सूखे आहार द्रव्यों, रुक्ष का मतलब क्या है? रूखा सूखा रूखा सूखा कह सकते हैं या सूखे आहार द्रव्य भी कह सकते हैं। इन द्रव्यों का अगर सेवन किया जाता है तो विरुद्धाहार के किस विरुद्धाहार में ये सम्मिलित होते हैं? तो यह जो है काल विरुद्ध है। क्या है? काल विरुद्ध। तो मतलब कि अगर शीत ऋतु है तो हमें उष्ण चीज़ों का ग्रहण करना चाहिए, लेकिन शीत ऋतु में भी हम शीत चीज़ें ग्रहण कर रहे हैं तो यह क्या है? काल विरुद्ध में रखा जाएगा। काल विरुद्ध हो गया, मात्रा विरुद्ध मतलब कि मात्रा के अनुरूप नहीं कर रहे हैं तो मात्रा विरुद्ध हो जाएगा। तो कई सारे जो हैं विरुद्धाहार के अंतर्गत चीज़ें सम्मिलित हैं। सातवां प्रश्न देखिए, आनूप देश में शीत स्निग्ध द्रव्यों का सेवन विरुद्ध होता है। आनूप देश, आनूप देश किसे कहा गया है? आनूप देश का मतलब जहाँ पे जल की अधिकता होती है तो वहाँ पे अगर शीत और स्निग्ध, स्निग्ध का मतलब मृदु, कोमल या आर्द्र वस्तुओं का अगर सेवन किया जाता है तो वह कौन सा विरुद्ध होता है? तो वह देश विरुद्ध है। तो जिस देश में है, जिस तरह की प्रकृति है, उससे मिलती जुलती चीज़ें अगर खा रहे हैं तो एक तरह से देश विरुद्ध हो जाएगा, क्योंकि जब वहाँ पे स्निग्धता है, आर्द्रता है, तो जल वाली चीज़ें कम मात्रा में हमें लेनी पड़ेगी। शुष्कता है, अगर सूखापन ज़्यादा है तो हमें जल वाली चीज़ें लेनी होंगी, ठीक है, उसके हिसाब से कार्य करना होगा। ठीक, एक चीज़ और बता दें कि जो भी आयुर्वेद नर्सें हैं, तैयारी कर रही हैं, उनके पास अभी मौका है कि चुनाव के बाद हो सके तो एग्ज़ाम की डेट निर्धारित होगी, उसके 20-25 दिन बाद ही एग्ज़ाम हो सकता है, तो आपको ध्यान रखना है, इसमें भूलना नहीं है कि अभी टाइम आपके हाथ में है, आप तैयारी कर सकते हो। तो अभी भी कोर्सेज अवेलेबल हैं, सारी चीज़ें पढ़ा करके कंप्लीट की गई हैं, बहुत ही बेहतरीन एक तरह से कोर्स को पढ़ाया गया। आप चाहें तो क्लासेस अभी भी ज्वाइन कर सकते हो, अभी भी टाइम है, जो अभी तक ज्वाइन नहीं किए वो ज्वाइन कर लें, ताकि जो है परीक्षा में आपके अच्छे अंक प्राप्त हो सके आपको। आठवां प्रश्न देखिए, कह रहा है कि हारिल पक्षी के मांस को सरसों के तेल में भूनकर खाने से वह किस दोष को बढ़ाता है? तो यह भी विरुद्धाहार का ही है। हारिल पक्षी को सरसों के तेल में भून करके खाने के लिए नहीं कहा गया है। अगर हम खाते हैं तो वह क्या बढ़ाता है? पित्त को बढ़ा देगा। तो जिससे पित्त बढ़ जाने के कारण पित्त दोष उत्पन्न होगा या पित्त से संबंधित जो विकार हैं शरीर में उत्पन्न हो जाएंगे। ठीक है, अब नौवां प्रश्न देखते हैं। तो नौवें प्रश्न में क्या कह रहा है? कह रहा है कि चार प्रकार की जठराग्नि के रहते हुए उसके अनुसार आहार न मिले तो वह क्या कहलाता है? तो अब देखिए, जो भी जठराग्नि है उनके अनुसार अगर आहार नहीं मिलता है तो उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं अग्नि विरुद्ध। क्या कहते हैं? अग्नि विरुद्ध। मतलब कि हमारी जठराग्नि के विरुद्ध अगर आहार नहीं मिलता है, अनुसार आहार नहीं मिलता है, तो वह क्या कहलाता है? अग्नि विरुद्ध कहलाता है। अगला प्रश्न, दसवां प्रश्न अगर देखें तो दसवें प्रश्न में क्या कह रहा है?
दसवां प्रश्न कह रहा है कि जो पुरुष मल मूत्र का त्याग किए बिना भोजन करता है, मल मूत्र का त्याग किए बिना ही भोजन कर रहा है, वह विरुद्धा आहार के भेद में कहाँ सम्मिलित है? मतलब कि ऐसा व्यक्ति जो मलमूत्र त्याग नहीं कर रहा है तो वह कहाँ पे विरुद्धाहार के अंतर्गत देखा जाता है? तो वह क्रम विरुद्ध, मतलब कि वह क्रम को बिगाड़ करके ही आहार ग्रहण कर रहा है। क्रम विरुद्ध तब नहीं होता जब मलमूत्र का त्याग करके भोजन करता है। तो नियम यह है दिनचर्या के अंतर्गत कि मलमूत्र त्याग करना है तब आहार ग्रहण करना है, लेकिन यह क्या कर रहा है, मलमूत्र का त्याग किए बिना ही आहार ग्रहण कर रहा है, तो वह क्रम विरुद्ध को दर्शाएगा, मतलब कि वह सही क्रम के अंतर्गत कार्य को नहीं कर रहा है। अगले प्रश्न में देखिए, ग्यारहवां प्रश्न क्या कह रहा है, कह रहा है कि जो व्यक्ति सुअर आदि के मांस को खाकर उष्ण वस्तुओं का सेवन करता है तो उसे क्या कहते हैं? सूकर या सुअर का मांस जो है वह उष्ण होता है, तो उष्ण मांस खा करके अगर उष्ण चीज़ों का अगर प्रयोग करते हैं तो उसे हम परिहार विरुद्ध कहते हैं। ठीक है, परिहार विरुद्ध मतलब कि वीर्य के अनुसार हम आहार नहीं ग्रहण कर रहे हैं, उससे मिलता जुलता आहार ग्रहण कर रहे हैं, तो वह परिहार विरुद्धता को दिखाता है। परिहार विरुद्ध जब भी कहेगा तो आप याद रखिएगा कि उष्ण का उष्ण के साथ सेवन परिहार को दर्शाएगा। नेक्स्ट प्रश्न अगर देखें, अगला प्रश्न अगर देखा जाए तो कह रहा है कि जो आहार मन अनुकूल न हो उसे क्या कहते हैं? ऐसा आहार जो मन को न भाए उसे हम क्या कहेंगे? तो मन के अनुसार नहीं भाने वाले आहार को हम हृदय विरुद्ध कहेंगे या हृदय विरुद्ध भी कहेंगे, हृदय विरुद्ध भी कह सकते हैं या हृदय विरुद्ध कह सकते हैं। जो हृदय को प्रिय नहीं है, हृदय के अनुसार नहीं है, ऐसे आहार को विरुद्धा आहार के अंतर्गत, हृदय विरुद्ध के अंतर्गत देखा जाता है। ठीक है, उसी तरह से अगर तेरह नंबर प्रश्न की बात करें तो इसमें कह रहा है कि ऐसे द्रव्य जो आम का पाचन करें परंतु जठराग्नि को प्रदीप्त न करें उसे क्या कहते हैं? अब देखिए, यह जो प्रश्न है एक तरह से कॉमन प्रश्न है, द्रव्य गुण में भी सम्मिलित किया गया है। तो उसी तरह से यहाँ पे अगर देखें, ऐसे द्रव्य जो आम का पाचन कर लेते हैं, आम रस का पाचन कर लेते हैं, लेकिन जो है जठराग्नि को प्रदीप्त नहीं करते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? तो उन्हें हम कहते हैं पाचन द्रव्य। क्या कहते हैं? पाचन द्रव्य। अगला प्रश्न देखा जाए चौदह नंबर, चौदहवें प्रश्न में अगर देखिए तो यहाँ पे कह रहा है कि जो द्रव्य क्षुधा की वृद्धि करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो क्षुधा की वृद्धि करने वाले द्रव्यों को हम दीपन कहते हैं। क्या कहते हैं? दीपन, जो भूख को बढ़ा देते हैं। ठीक है, उसी तरह से अगला प्रश्न अगर देखा जाए पंद्रहवां, तो यहाँ पे देखिए पंद्रहवां प्रश्न जो है वह कह रहा है कि जो औषध द्रव्य मलों का परिपाक कर अधोमार्ग से बाहर बाहर निकाल दें उसे कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं अनुलोमन, ठीक है। तो यहाँ पे जो तीन प्रश्न आपने पीछे के देखे वो द्रव्य गुण से संबंधित थे, लेकिन कभी कभार क्या है उससे प्रश्न जो है बनते हैं भैषज्य कल्पना के अंतर्गत, लेकिन औषधि निर्माण से संबंधित बनते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट थे इसलिए इसमें सम्मिलित किया गया था। तो ये चीज़ ध्यान में रखना है आपको। जो प्रश्न आपको जिस हिसाब से बताए जा रहे हैं, जो उत्तर जिस हिसाब से बताया जा रहा है आपको, उसी तरीके से आप इसको कंप्लीट करोगे। और बार-बार कहा जाता है कि यदि आपने जो भी तैयारी के लिए फॉर्म भरे हैं, जो भी आप अगर फार्मासिस्ट हैं या स्टाफ नर्स हैं, तो तैयारी अगर आपको करनी है तो क्लासेस जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए ताकि देर ना हो और आपको जो सुनहरा मौका मौका मिला है वो आप उसको गंवा ना दें, ठीक है। यदि आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो इंपॉर्टेंट लगती है तो आपके जो भी क्लासमेट हैं, सहपाठी हैं, वहाँ तक वीडियो पहुँचाइए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। जो क्वेश्चन नहीं समझ में आता है तो कमेंट कीजिए, अपने कमेंट कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि उनको देख करके उसका जो उत्तर है दिया जाए। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।